जी, सेनेटर कुरतलैन मरी सहबा नहीं, नहीं, अमें जरूरत नहीं होती वो जूट बारबार रिपीट करने से सच नहीं हो जाता थांक यू डेपिटी चेर्मन साहब पीटी आई का एक मॉटो है नेवर लेट दे ट्रूथ कम दे वे अफ़ गोड स्टोरी मतलब क्या, नहीं, क्या बोला है एवरेज किसान के पास एक एकर जमीन है आई डूट नो, ये अवरेज इस गहां से आ रहे है ये शायद तभी किसी खेट में गई नहीं हम किसाने हम से पूछ ले पिछले चार महीने में एक दफ़ा पेट्रोल का दाम नहीं बढ़ा मतलब ये कौन सी दुनिया में रहती है ये कौन सा पाकिस्तान है और डैम और डैम 20 अरब रुपे में बनता है एक डैम 20, हम उन्हें 20 अरब रुपे हमें डैम बना दे मतलब ये कहां से लाएं है थोड़ा साथ चैमिन साथ एक एवान है, सैनेट है, थोड़ा इंसान सोचता है मतलब एकना भी न फेंके कि हमसे पकड़ा न जाए मतलब हाद हो गई चैमिन साथ वैसे तो मैंने बजट पे बात करना था मगर बिफोर ताट पे एक चीज़ क्योंके आप लोगो नहीं ये रिपोर्ट रग दी थी अपना क्या नामे ब्रॉडशीट वाली एक और अफसाना है, कहानी है बड़े मज़े की ये मैं पढ़ रही थी, एक इसमें लाइन है जिसने मुझे बहुत ज़्यादा अपसेट किया और I'm sure सारे सेटर्स मुझे अगरी करेंगे and the line reads in the report moral fiber and loyalty appear to be in short supply in the Islamic Republic of Pakistan I take offense whoever has written this should come and apologize to the people of Pakistan ना हमारे में moral fiber कम है ना हमारे में loyalty कम है हाँ जिसने ये रिपोर्ट लिखी है ना उसमें दोनों का फुक्डान है क्योंकि ये जो कहानी लिखी है ना ये मतलब ये बीबी की तक्रीर के तरह थी यहां से पकड़ो यहां से छुट जाती है वहां से पकड़ो वहां से छुट जाती है हमारी समझ में नहीं आई अब बात ये जी बजट पर आते हैं आमें को समझ में नहीं आये किया budget है क्या नहीं है मतलब budget से budget से ज्यादा इमरान खान की तारीक थी budget speech में frankly मैंने पॉना घंटा लगाया पढ़ने में मगर फ्राइम मिनुस्टर बगा तारीक है आज भी स्पीचेज में शुरू उनकी तारीफ, एंड उनकी तारीफ, बीच में उनकी तारीफ, I think there is a formula that our honourable government works on, they have all been taught. बात ये है जी के PSDP Federal, पहले में बजट पर थोड़ी सी बात कर लेते हैं, PSDP Federal, जो आर्टिकल 156.2 के तहत, NEC, National Economic Commission में बनता है, जो के इसलिए बिठाई जाती है, वो meetings इसलिए की जाती है, 156.2 के तहत, के balance development हो और regional equity हो, ये federation का house and senate तो मैं balance development और regional equity की बात क्यूं कर रही हूं, क्यूंकि इस दफाव federal PSDP में सिंध को completely ignore किया गया है, मैं आपको सिरफ दो examples देती हूँ, एक तो आप communication divisions उठा ले, National Highway Authority, उसमें अगर्चे पंजाब को 22 scheme में दी है, KP को 21 दी है, बलोचस्तान को 15 scheme में दी गई है, वो भी हमारे सूबे हम मानते हैं, लेकिन सिंध को सिरफ दोस्त की में दी गई है, सिंध के साथ ऐसा सुलूक क्यूं, क्यूंकि सिंध में PTI की हकूमत नहीं है, मतलब हमारे तो जहन यहीं जाता है, मतलब सिंध जहां पे, जो हम 70 फीसद रेविन्यू पाकिस्तान को देते हैं, जी अगर हम इतना चोर होते हैं न, तो SRB की रेकर्ड कलेक्शन नहीं होती, आपने हमसे लोग मांगे के कलेक्शन कैसे बेतर करें, रहने दे, यह आप लोग का जो यह लाल बत्ती के पीछे लगाने का तरीका है न, लोगों का है, डाजन वर्क नीमो, सिंध में फाइनांस डिविजिन ने दो स्की में थी, अगें, आल प्रोविंसे गट 10 ताइम्स अस मेंनी स्कीम्स, 15 स्कीम्स, 20 स्कीम्स, 22 स्कीम्स, हमारे साथ ऐसा स्टेप मदली बहेवियर क्यों? आप ये जवाब देना कि जिसंध, आप बड़ी बाते करते हैं कि जिसंध भी हमारा सुबह नहीं है, आपके प्राइम मिनिस्टर साब बड़े अराम से बोलते हैं, जिसंध हमारा सुबह नहीं है, सिंध में जिन्दा लाशे रहती हैं, तो यू आ प्रूविं इट बाइग्नॉरिंग अस इंद पी एस डीप, बाइफ लॉटिंग अंटिटूशन ऑ पाकिस्तान, विच क्लियर्ली इन अर्टिकल 152, 156.2 सेज, कि जी मिलेगी NEC इस लिए कि equitable distribution होनी चाहिए, गई जी equitable distribution, आपके सारे और जो claims हैं, उनकी तरह उतकी नजर हो गई, आपका जो budget है, वो मतलब आपने बड़ी-बड़ी बातें तो की हैं, आपके सब्सक्राइब, जो कि मैं से पढ़ रही थी, मुझे तो ना टाक्सेशन पता है, और जो हमारी मुझ से पहले खातून बोल गई है, वो हर चीज की expert है, I prefer not to talk about things I don't know, I was looking at the budget, और मैंने देखा कि जी, रेडियो पाकिस्तान में एक उडिटोरियम बन रहा है, तीन करोड उपेगा, अजब रेडियो में ऑडिटोरियम की क्या जरूरत है, अबल तो ठीक है, रेडियो इस, you know, it's a dying form of communication, but still fine, रेडियो पाकिस्तान में एक उडिटोरियम की जरूरत क्या, this seems like 3 करोर्स, but the point is, this is a hidden budget expenditure, उसके बाद जी, आपका पाकिस्तान इंस्टिटूट उडिवल्में एक उनिवरस्टी है, साड़े चार अरब में उसका नया कैंपस हम बना रहें इसलामबाद में, क्यों? प्राइम मिनिस्टर युनिवरस्टी नहीं दे रहा था अपने घर में, उनको बोलो प्राइम मिनिस्टर हाउश शिफ्ट हो जाए, साड़े चार अरब रुपे, why are we giving to the Pakistan Institute of Development Economics, which is a for-profit university, for their campus. उसके बाद जी, 80 करोड़ पे आप दे रहें, पी टीवी को रिवांप करने के लिए, क्यों प्राइम मिनिस्टर सापके दोस्तों के लिए कम पढ़ गया था, जो भी उन्हें ने मराद दी थी पी टीवी में, उनको चैमन बना के, why are we obliging the PM's friends? असी करोड़ पे में, क्या आप कर रहें हैं, पी टीवी में जो आप रिवांप करें, पी टीवी वैसे आपके कम ताबे हैं, all these expenditures, we don't understand them, 7 करोड़ पे आप पी एम का household expenditure, 117 मुलाजमीन हैं, भी बड़ी-बड़ी बाते हुई, कि कैम आप आफिसे, फ्लार ढंका ढंकी, वो कोई खतम नहीं हुआ है, फरक सिर्फ ये कि प्राइम मिनिस्टर साब जो बोलते थे, मैं साइकल पे दफतर जाऊंगा और यूनिवर्स्टी बना दूंगा, वो आप अपने घर से दफतर भी हेलिकॉप्टर में जाते हैं, नैशनल ट्रांसपोर्ट रिसर्च सेंटर, 100 मिलियन उनको दिया गया है, वाट अफ दे ड़न, वाट अट आदे रिसर्चिंग इन ट्रांसपोर्ट, मतलब उन्होंने क्या पिशावर बियार्टी जैसी ट्रांसपोर्ट हमें देना चाहते हैं वो, हमें फिर नहीं चाहिए, तो ये जो खर्चे आपने रखे हुए न, आपने पावर सेक्टर में सबसिडीज दे दी, साथ कुना ज्यादा, के इलेक्ट्रेक हमारा खून चूज गई है कराची में, हैसको का हाल ये है वाबडा है, हैसको का कि हमारे पास 16-18 घंटे बिजली नहीं होती, मगर आप लोगों ने 7x as much subsidies दे दी हैं, किस बेसिस पे, लोगों से पूछा है, हमें कहते हैं गवर्मेंट वाले जी, अवाम ने ये बजट कबूल के है, कौन सी अवाम से पूछा है आपने, आप मिले किस से, लोग इस वक खाने को तरस गए है, जो दो वक खाता था, वो एक वक खा रहा है, सुफैद, पोश, फाका कशी कर रहा है, वो आदा पीपल याट टॉकिंट तू, मतलब एक कहानी के बाद, एक कहानी कोई एहसास है, आप ये छोड़े, आप बाहर चाहे जा के अपने लिफ्ट वालों से पूछे, वो किस तरह गुजारा कर रहे हैं, क्या बात कर रहे हैं यार, हमारी वीट इंपोर्ट मुल्क था, जरदारी साब एक साल भी वीट एक्सपोर्ट बना दिया, हमें वो बताएंगे अग्रिकल्चर कैसे सही करते हैं, इनफ वीट थी, अफगानिस्तान भेज दी, फिर कहते हैं, हमें निचोड़ना बंद करें इस वत अवाम की बात करते हैं, सिर्फ निकले असेम्बली से बाहर जाएं जो धरने चल रहे हैं, जाके अपनी प्रोटकॉल के बगएर, खड़े हो जाएं और फिर देखें, लोग इनके साथ क्या करें के, इस वत अवाम बिजार है, डेपिटी चेर्मन साहब, आप अगर अगर अगरिकल्चर करते हैं, आपको डियेपी महंगा, यूरिया महंगा, पानी है नहीं, ट्रैक्टर की दाम बढ़ गई, पेट्रोल की दाम बढ़ गई, आप कोई मुनाफ़ा नहीं कमातें, और ये कोई अवरिज नहीं है कि अगरिकल्चर एक बंदे का एक एकड़ होता है, ये तो सब जूट है, तो आप कोई मुनाफ़ा नहीं कमातें, अगर आप दुकान खोल के बैठें, तो आप कोई मुनाफ़ा नहीं कमातें, बिकज रॉव माटीरियल प्रॉडक्ट सब कुछ बहुत महिंगा हो गया है, लोगों की बाइंग पावर कम होगी, गरीब का गुजारा नहीं हो रहा है, गरीब इस वक्षून के आसूर हो रहा है, कहीं लोग खुदकुशी कर रहे हैं, बिकज दे कैनाट अफोर्ड टू फीड देर फैमिली, कौन से मैक्रो इंडिकेटर तो कौन सी, जो है वो जेपी मॉर्गन तो वह वाट अधी सेंग, मतलब ये वो ही पार्टी है जो कहता थे इमरान खान साब के जी मैं खुदकुशी कर लूगा, आएम एफ नहीं जाओंगा, हम नहीं भूले, आप कहरें, अच्छा गए तो क्या हुआ, तुम भी गए थे, वाइस दिस, हमने तो नहीं कहा था हम खुदकुशी करेंगे भाई खुदकुशी कर तो आप के लिका था प्राइम मिनिस्टर साब ने, एक फेडरल मिनिस्टर ने कहा था, इमरान खान आज आएगा, हम कल 200 अरब मारेंगे आएम एफ के मूपे, उस दिन गए वेते हैं, पता नहीं साओधिया औरेविया में कौन से मुल्क में चंदा लेने, मतलब चावल लेने वो ही, वो असल में हम एगरिकल्चिरल नेशन है न, तो चावल लेने की जरुद पड़ गई हमें, मतलब प्रॉब्लम इस, अच्छा ये मतलब हमारे पास जॉबलसनेस है, ठीक है, आपने बढ़ा दी, मैस लेवल पे बढ़ा दी, हमारे पास होमलसनेस आपने मैस लेवल पे बढ़ा दी, जिस वक्त बारा लाख में, आप बनी गाला रेग्लराइस कर रहे थे, उस वक्त डीसी इसलामाबाद कच्छी अबादियों को रेस कर रहा था, वो ही शहर, वो ही शहर 10 किलोमेटर अवे, बनी गाला वस बिंग रेग्लराइस वर 12 लाक्स आप बीपल रहें दिर ओम स्रेस्ट वाट ओंस अव्या रुपार देंगे अरे भाई उसके बस खाने को नहीं है वो घर कहा से बनाएगा, बात यह ना, आप ओवर्सी पाकिस्तानी जाहर है, आपको रिमिटन्स आ रहा है क्योंकि आप यहां तो लोग को नाक्रिया नहीं द स्टेशन, अनफॉर्चनेटली वोट यहां वो दे जो भुगते, हम भुगतते हैं, वह वहां बैठकर नहीं भुगतते, उनको नहीं भुगतना पड़ता, जो नताइच को भुगतेगा, उसको वोट देने का हक होना चाहिए, यह तरीका खलत है, ठीक है, आपको पता होगा जी ये पॉलिटेशन अच्छा है ये, लेकिन आप यहां सोला घंटे लोट शेडिंग नहीं बरदाश करते, आप यहां पर गरीम मुफलिस ही, आप गरीमों को नहीं देखते, आप यहां पर महिगाई नहीं बरदाश करते, आप यहां पर यूमन राइस, फ्रीडम आफ अच्छा है अच्छा है मतलब मजाग बना दी अगर हम कहते हैं और सी नावर करे मतलब हम आवथी पाकिस्तानी की, ख़ध़ नहीं करते हैं ऐता हैं लेकिन परदाश हम कर रहे हो नहीं कर रहे हैं आपको, कुछ तो ग्रडित दो बरदाश करने का, कोविट आ गया, अब हब सब कोवड का क्रेडिट ले रहें. ग्रेट, you know, we run a great job, कोवड से बच गए, Allah ने बचा लिया, फलान, रमकाड़ू। कोवड सिरफ एक फ्लू है. यह सिरफ बुड़ों को लगता है या बीमारों को लगता है. यह कौन बोलता था? इम्रान खान साब कोविट से ज्यादा कार एक्सिडेंट से लोग मरते हैं हमने गाडिया तो बैन नहीं की असद उमर आपने उसको एंसी उसी का हेड बना दिया कोविट एक दिर महीने में खतम हो जाएगा जब गर्मी आएगी तो कोविट चला जाएगा खेर से प्राम मिनिस्टर साब लॉक डाउन एक फैशन है इम्रान इसमाईल कोविट के लिए आप कोशिश करें बजट पर आज़ें प्लीज आपने एकिस मिरिट दियें डेप्टी चैर्मेंट साब आएगा लेकिन बजट पर आएग प्लीज़ बैज़ेगी जी कोविट इस और फुटबाल मैश देखना वो बजट से रिलेटेड था आपने उनको तो नहीं रोका गैर मुंसिफाना बहेविया रखें डेपडी चैर्मेंट साब गैर मुंसिफाना इस तरह ना करें लोगों को हर किसी का बोलने का हक है फरक यह फरक यह है कि हमने जूट भी सुने करोना खतरनाक है जान लेवा नहीं पूरा डेड़ महीना इस फैडरल गार्मेंट ने हर गाउं देहात करा शहर में लोगों को यह रिकॉर्डिंग सुनाई है लोगों का दमाग खराब किया है बोलके करोना जान लेवा नहीं है पिर प्राइम इस आप कहते हैं जी मस्जदो में करोना नहीं है मस्जद खुलने का आइडिया हमारा बिल्कुल ठीक था मस्जदों में करोना नहीं है मतलब इस तरह की खेर जिम्मेदाराना हरकते तो आप लोगों ने करोना में किया आप बात क्या कर रहे हम करोना से लड़े है वाट आ यू इवन से असाद उमर इस से कहते है जल्दी से एड़ी शॉपिंग कर लो वरना लोगडावन लग जाएगा वाट इस गोई ओन इस दिस अगर्मेंट उसने सब्सक्रास यह कोई बात करने वाली वो NCOC का है वो NCOC का है जो कह रहा है हमने गाडिया तो बहनने की गाडियों से जादा लोग मरते कि तरीक गलत है यह तरीके गलत है यह घर जिम्मेदार बाते हैं यह एर इर्रिस्पॉंसिबल स्टेटमेंस वं पीपल वू शूद आव नों बैटर बाद देड़न आप देड़न ली है वाड़ देजिवन मीन मतलब यह कहा की लौजे कही कहा से लाते है क्लाइमेट चेंज की बात की बहुत अच्छी बात है दा क्लाइमेट चेंज मिनिस्टर सेज कोविट 19 का मतलब है इसके 19 पॉइंट सोते हैं I mean what's going on man no really what's going on हम क्या मजाग में लें हम लेते हम सीरिसली मजाग में लेते अगर मुल्क की बागदोड इनके हाथ में ना होती we would have not taken them seriously they don't deserve to be taken seriously unfortunately हमारे मुल्क की बागदोड यहां आ गई है हम और करें तो क्या करें मतलब समझ नहीं आता ना कि हम रोएं भी तो अपने हाल पे रोएं क्या करें क्या इस मुल्क को तबाही की नहच पे लाकर इस हकूमत में खड़ा कर दिया और उसके बाद बिलकुल कैलिस तरीके से बेहिसी से दिया थापने अचिवमें अच आफ ते लुवर्ण पादू है नहीं दिया प्रूस भी पादेवें इस हैं आपने बच्छों को मिलने नहीं गया पोपटने एक आधए अगानिस्तान। ये अगा फौड़ीट तरह पोपड़ा नहींजिए नहीं लुक्टने जैज टानी नेख लोगर फिर पेक्ट सब्सक्राइब देगे आफितरा इंद की बडॉल्ट तू प्ली का ईंद्टन मरिपास इंद्टन की बडॉलट पानी का I'll leave it to my honourable colleagues who know more about taxation and things like that to respond because unlike my friend from the Treasury bench, I don't lay claim to know everything about everything. क्यूंके उसे यह होता है कि फिर इंसान एक बात सही नहीं बोलता. मगर जस्ट तू सेट रेकर्ट स्ट्रेट टेन बिलियों ट्री तूनामी नहीं थी वन बिलियों ट्री थी उसमें भी सिंध के मैंगरोव जिस पराबार बार वो जटाज गूल साथ तो अन रेकर्ट ट्वीटिंग ग्रेट लेना चाहरें है, अधरल गूमिट फिरो इन पूल मंगरोव प्रांट इन सिंध, अधर इन सिंध गूवनमेंट, वी आपने मैं अभी भी ताइम उनसे कमी लिया है, शुक्रिया झाल